हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाजार पर। और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं syrma ipo की GMP के ऊपर। क्या चल रही है दोस्तों अभी लेटेस्ट GMP, 4 PM GMP यानी अभी 4 बजे का समय हो रहा है। क्या GMP चल रही है करंट listing day strategy पर आपको क्या करना होगा, लिस्टिंग के दिन क्या सी स्ट्रैटेजी आपको रखनी है, जानेंगे इस वीडियो में। और कितना प्रॉफिट अल्टीमेटली आपको कल के दिन इस ipo में होता हुआ देखने को मिलेगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अपन आज के मार्केट्स की बात करें तो आप देख सकते हैं दोस्तों आज सेंसेक्स, निफ्टी, बैंक निफ्टी और निफ्टी मिड कैप इंडेक्स, ये चारों इंडेक्स ने अच्छी खासी गिरावट करके दिखाई है। लगभग दोस्तों अपना सेंसेक्स 300 पॉइंट से ज़्यादा गिरता हुआ देखने को मिला है। तो डेफिनेटली दोस्तों मार्केट ने करेक्शन दिया है आज, और ये अपने कल के जो ipo होगा उसके लिए काफ़ी बेहतर रहता होगा। देखा आज मार्केट ने अल्टीमेटली आप कह सकते हैं कि एक्सपायरी के प्रेशर में आके इतनी गिरावट करी है, वरना मार्केट आज काफ़ी अच्छे मूड में थे, सत्रह सात सौ के ऊपर निकल गया था निफ्टी एक टाइम पर तो। बट डेफिनेटली आखिरी में, आखिरी के एक घंटे से डेढ़ घंटे में एक्सपायरी का प्रेशर पड़ा और मार्केट गिरता हुआ देखने को मिला। तो कल के दिन होप्स हो मार्केट आपको रिकवरी करते हुए देखने को मिलेगा और बढ़िया गैप के साथ ओपनिंग आपको कल के दिन मार्केट्स में आती हुई देखने को मिल सकती है। वहीं अगर अपन बात करें दोस्तों syrma ipo की Allotment status की, तो दोस्तों Allotment status कल के दिन आ चुका है एंड अब दोस्तों शेयर आने की प्रक्रिया शुरू होती हुई देखने को मिलेगी। तो आप यहां पर देख सकते हैं 25 तारीख के दिन क्रेडिट ऑफ शेयर्स का आज का दिन था, तो आज के दिन आपके अकाउंट में शेयर आ जाएंगे। अगर आज के दिन नहीं आते तो घबराने की कोई बात नहीं है, कल 9 बजे से पहले पहले आपके खाते में शेयर आ जाएंगे और इवन 9 बजे भी कई बार खाते में शेयर आते हैं। तो डेफिनेटली दोस्तों जिस भी आप, आप ऐप से आपने लगाया, चाहे वो जीरोधा हो, अपस्टॉक्स हो, एंजल वन हो, एच डी एफ सी हो, कोई सा भी जिससे भी आपने लगाया, जिस भी आपने ऑनलाइन ब्रोकिंग साइट से लगाया, उस पर आपके जो शेयर्स है वो दिखना शुरू हो जाएंगे। बस जिसके, जिसको ipo आया उसके ही अकाउंट में शो होते हुए देखने को मिलेंगे। वहीं अगर अपन बात करें ipo के GMP पर, तो दोस्तों कोष्टक rates and subjected to सौदा रेट्स पर अपन बात करने वाले हैं। एंड उसके पहले अगर अपन बात करें ipo के प्राइस बैंड की, तो दोस्तों 20 रुपए प्राइस बैंड पर ही आपको शेयर मिलते हुए देखने को मिलेंगे। क्योंकि जब भी ipo ओवर सब्सक्राइब होते हैं, जब भी ipo ओवर सब्सक्राइब होते हैं तो अपने को हमेशा अपर प्राइस बैंड जो है तो आपको 209 वाला नहीं मिलेगा, 220 वाला मिलेगा। तो डेफिनेटली दोस्तों जिसको भी ipo मिलेगा उसके इसमें लिखा हुआ आएगा 220 रुपीस के शेयर्स आएंगे, वो भी 68 क्वांटिटी आप देख सकते हैं यहाँ पर 68 शेयर्स की क्वांटिटी है। लगभग दोस्तों अभी जो करंटली GMP चल रही है वो है 50 रुपए। जी हाँ दोस्तों, दोनों वेबसाइट के मैं आपको बताने वाला हूँ। अभी जो syrma sgs की GMP चल रही है ये चित्तौड़गढ़ वाली वेबसाइट है, उस पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर पचास रुपए GMP चलती हुई देखने को मिल रही है, subjected to rates rupees six, three thousand rupees. तो डेफिनेटली दोस्तों काफी तगड़ा प्रॉफिट आपको होता हुआ देखने को मिल रहा है और डेफिनेटली दोस्तों पचास रुपए तो मिनिमम आपको profit listing gain तो होता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। वहीं अगर अपन बात करें ipo की लिस्टिंग की, तो कल के दिन ये ipo लिस्ट होने वाला है और अभी आज सुबह नौ बजकर अट्ठारह ए एम पे ये अपडेट होती हुई देखने को मिली थी। और होप सो जो अगली GMP आएगी, आपने जो आगे जो GMP कल के दिन जो मार्केट में लिस्टिंग होने वाली है, डेफिनेटली दोस्तों वो काफी बढ़िया होने वाली है। वहीं अगर अपन बात करें दोस्तों GMP में बदलाव कितना आता हुआ देखने को मिला है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कल के दिन अड़तालीस रुपए GMP थी और आज के दिन पचास रुपए GMP है। तो प्लस टू का एक इंक्रीमेंट आपको GMP में आता हुआ देखने को मिला है और डेफिनेटली दोस्तों ये काफी बढ़िया इंक्रीमेंट है GMP के अंदर। एंड अब अगर बात करें syrma sgs की दूसरे वेबसाइट पर मैं GMP की बात कर रहा हूँ। तो दूसरे वेबसाइट पर भी काफी बढ़िया माहौल देखने को मिल रहा है, बावन रुपए की GMP होती हुई देखने को मिल रही है। ये चाणक्य की वेबसाइट है। डेफिनेटली दोस्तों पचास से बावन रुपए तो हर वेबसाइट पर आपको दिख जाएगा। जी हाँ, fifty to fifty two rupees तो आपको minimum to minimum listing gain होता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अब अगर बात करें मिनिमम प्रॉफिट की, तो दोस्तों मिनिमम प्रॉफिट आपको कितना होता हुआ देखने को मिलेगा, तो आपको रिटेल कैटेगरी में लगभग अड़सठ शेयर मिलते हुए देखने को मिलेंगे। और मिनिमम मुझे लगता है कि पचास रुपए, जी हाँ मिनिमम पचास रुपए का तो आपको फिफ्टी इंटू सिक्सटी का प्रॉफिट तो होता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। कैलकुलेट करके अगर देखें तो चौंतीस सौ रुपए का मिनिमम प्रॉफिट आपको कल के दिन इस IPO में होता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। मेरे पूरे पूरे चांसेस है। मिनिमम आपको मैं अगर बताऊं तो ट्वेंटी टू परसेंट, जी हाँ ट्वेंटी टू परसेंट का listing gain आपको जरूर इस IPO में होता हुआ देखने को मिलेगा। कहीं उससे ज्यादा भी होता हुआ देखने को मिल सकता है, but minimum to minimum twenty two percent तक का तो listing gain आपको देखने को मिलेगा। और ये उन लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अगर मान लीजिए बीस परसेंट के कम से बीस परसेंट से कम में listing gain में खुलता है तो जरूर जो आप रिटेल इन्वेस्टर्स है, जो IPO आएगा उसके दिन बाय करना चाहते हो, तो मेरी यही सलाह है कि आप बाय कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों अब अगर अपन बात करें listing day strategy की, तो दोस्तों प्राइस बैंड क्या है अपना, अपना प्राइस बैंड है दो सौ बीस रुपए और अपने को प्रीमियम कितना मिलता हुआ देखने को मिल रहा है पचास रुपए। तो लगभग दोस्तों दो सौ सत्तर रुपए पर मेरा एस्टिमेटेड है लिस्टिंग प्राइस का। जी हाँ, जो लिस्टिंग प्राइस होती हुई देखने को मिलेगी वो लगभग दोस्तों दो सौ सत्तर रुपए पर होती हुई देखने को मिलेगी। और मेरी यही सलाह है जिसको भी IPO आए दोस्तों चार परसेंट का आप स्टॉप लॉस लेकर चल सकते हैं। अगर दो सौ सत्तर पर खुलता है तो डेफिनेटली आपको जो स्टॉप लॉस होगा वो टू सिक्सटी का होगा। ये काफी अच्छा आप कह सकते हैं कि नपे तुली strategy है, इससे कभी भी आपको लॉस नहीं होगा। अगर मान लीजिए टू सेवेंटी पर खुला, then to eighty हो जाता है, then आप टू सेवेंटी पर अपना स्टॉप लॉस शिफ्ट कर सकते हैं। एंड अगर टू नाइंटी होता है then to eighty पर स्टॉप लॉस शिफ्ट कर सकते हैं। ऐसे अपना स्टॉप लॉस आप शिफ्ट कर सकते हैं। अब उन लोगों के लिए जो कल ओपन मार्केट में शेयर बाय करना चाहते हैं, मेरी यही सलाह है, अगर दोस्तों कल के दिन टू सेवेंटी से नीचे IPO खुलता हुआ देखने को मिले तो जरूर आप बाय करके चल सकते हैं। और मेरी बाइंग की रेंज क्या होगी, दो सौ साठ से दो सौ सत्तर की, इस रेंज के अंदर अगर ये IPO खुलता हुआ देखने को मिले तो जरूर आप बाय करके चल सकते हैं। स्टॉप लॉस जो रखना होगा आपको वो ढाई सौ रुपए का रखना होगा, क्योंकि दोस्तों IPO काफी ज्यादा कई बार आपको लॉस भी करते हुए देखने को मिलते हैं। पहले I think से एक बैक्टर फूड नाम का स्टॉक IPO आया था जो खुला था लगभग छह सौ पर और करंटली I think साढ़े तीन सौ पर ट्रेड कर रहा है। इसलिए दोस्तों आग बंद करके नहीं कूदना है। अगर आप बाय भी करते तो स्टॉप लॉस पर स्टिक रहिएगा और अगर आपको profit होता है दस परसेंट का तो जरूर आप उसमें एग्जिट कर सकते हैं। ये मैं उनको बोल रहा हूं जिनके पास IPO नहीं आया, और बाकी जिसके पास भी IPO आया मिनिमम टू मिनिमम जो अपना listing gain होगा वो लगभग दोस्तों चौंतीस सौ रुपए का होने वाला है। मिनिमम टू मिनिमम आपको बाईस परसेंट का listing gain जरूर होता हुआ देखने को मिलेगा। अगर मार्केट ऊपर रहेंगे तो ये listing gain आपको तीस परसेंट तक भी आता हुआ देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों घबराने की कोई बात है नहीं, मिनिमम बीस से पच्चीस परसेंट तक का listing gain आपको होता हुआ देखने को मिलेगा। मेरा जो अनुमान है ये दो सौ पिचासी रुपए के आसपास खुलता हुआ देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और भी आपके IPO related कोई क्वेरी हो तो जरूर मेरे को आप कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपकी क्वेरी को सॉल्व करने की जरूर कोशिश करूंगा। तो दोस्तों that's it for video. Video अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you for watching this video.